पेज नमबर 53 पर उधरा नमबर 17 है सीधे गुणा ना करके 105 गुणा 106 का मान ग्याद कीजिए हमने इसको डिरेक्ली गुणा नहीं करना और फिर इसका मान ग्याद करना है डिरेक्ली गुणा किये विना इसका मतलब हमें कोई नवई सर्व समी का यूज करनी पड़ेगी तो सर्व समी का क्या यूज करोगे आप X प्लस A इंटू X प्लस B तो देखो जो मेरे पास है 105 105 को अगर मैं लिख लिए 100 जमा 5 और 106 को लिख लिए 100 जमा 6 तो यहां पर जो X है वो तो दोनों में 100 हो गया और जो A है वो 5 हो गया और जो B है वो 6 हो गया तो अगर मैं इस सर्व समी का का यूज करूँ इस्तिमाल करूँ तो मैं 105 गुना 106 की वैली निकाल सकता हूँ अब सर्व समी का यह कहती है कि अगर X प्लस A को X प्लस B से गुना करें तो गुना करके क्या आएगा एक स्केयर प्लस A और B को जोड़ दें A प्लस B इसको X से गुना कर लिए और फिर A को B से गुना कर लिए तो यह सर्व समी का है हम इसका यूज करेंगे तो यहां पर X की जागे 100 और A की जागे 5 और B की जागे 6 इसमें पुट कर लेते हैं तो हमारे पास है X का स्केयर 100 का स्केयर प्लस A प्लस B यानिकी 5 जमा 6 गुना X एकस का मतलब है 100 और जमा जमा A B, A B का मतलब 5 गुना 6 यहां पर आप लिख सकते हैं A बराबर 5, B बराबर 6 और X बराबर 100 सर्व समी का एक में रखने उपर तो आपने A की वैल्यू 5 और B की वैल्यू 6 और X की वैल्यू 100 इसमें पुट कर लिए इसको पुट करके आपको यह मिला अब देखो 100 को 100 से गुना करेंगे तो दो जिरो हैं तो चार जिरों बन जाएंगी वर्व जिपी करते हैं तो जो नंबर ओफ जिरों हैं शुन्यों की संख्या वो डबल हो जाती है तो यहां पर दो जिरों हैं तो दो की यह चार बन जाएंगी पांच जमा छे ग्यारा और गुना 100 और प्लस पांच ही के 30 तो यह बन गया है 10,000 प्लस 11100 प्लस 10,000 और 11,100 तो इसको जोड़के ही आमारे पास इसका आंसर आपले है